हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। I hope कि आप सभी को मेरी वीडियोस पसंद आ रही हों। तो देखिए दोस्तों, आप लोगों ने बोला था Soft पनीर घर पे कैसे बनाएं, जैसे डेयरी वाला जब मैंने डाला था वीडियो कि डेयरी पे लोग कैसे पनीर बनाते हैं, तो वो वीडियो पे आप लोगों ने कमेंट किया था कि घर पे हम कैसे बना सकते हैं। वो तो मैंने 120 या 150 किलो दूध का बनाया था, तो इसीलिए आप लोगों ने कमेंट किया था। तो सेम घर पे बनाना इस बार सिखाने वाला हूँ एक किलो दूध से। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए।
सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे है बस, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलती रहे।
तो पनीर बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दूध। तो दूध मैंने ले लिया है एक किलो, और एक किलो दूध मैंने एक पतीले में डाल के इसको गैस पे रख दिया है उबालने के लिए। दूध को आप सभी को पता ही है, पहले उबालना उबाला जाता है, उसके बाद दूध को फाड़ा जाता है। तो फाड़ना कैसे है, यही जो तरीका है वो कुछ लोगों को पता नहीं चल पाता कि कैसे फाड़ा जाता है तो Soft कैसे बनेगा। कुछ लोग क्या करते हैं कि पनीर वाला मसाला लिया और डायरेक्टली उसको डाल देते हैं, तो वो क्या होता है, पनीर बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है और उससे ना सब्ज़ी सही से बनती है और ना ही कोई डिश अगर आप बनाओगे तो वो सही से बनेगी। तो बस अब क्या करना है, दूध दूध में उबाल आने तक का वेट करेंगे। दूध आप कोई भी ले सकते हो, फुल क्रीम दूध अगर हो तो बहुत बढ़िया पनीर बनता है। अगर मतलब क्रीम वगैरह अच्छे से उसमें हो तो बढ़िया कि बहुत ज़्यादा बढ़िया बनेगा जो पनीर है, और Soft भी बहुत ज़्यादा रहेगा और बहुत ही टेक्सचर बढ़िया आएगा कोई भी डिश बनाओगे तो। तो बस अब दूध उबलने वाला है। तो दूध हमारा जो उबल चुका है, जैसा आप देख ही रहे हो उबाल आ चुका है। तो अब मैं क्या करता हूँ, गैस ऑफ कर देता हूँ। उसके बाद इसको थोड़ा सा ठंडा करना है। थोड़ा सा ठंडा करने के लिए डेयरी वाले क्या करते हैं कि इसमें जल्दी जल्दी ठंडा करने के लिए इसमें पानी डाल देते हैं। तो वही जो तरीका है हम भी यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए पहले इसको ऐसे एक बार दो बार हिला दें कड़छी से, और उसके बाद हमें क्या करना है, इसमें पानी डाल देना है। पानी तो हम कितना डालेंगे, तो जितना दूध है आपके पास, आप चाहो तो उसका आधा पानी डाल सकते हो। मतलब कि हमारे पास एक किलो दूध है तो हम डाल देते हैं दो कप पानी, यानी कि आधा किलो हम इसमें पानी डाल देते हैं। इससे क्या होगा, जो टेम्परेचर है वो दूध का कम हो जाएगा और वो ईज़िली धीरे धीरे करके फटेगा जब हम फाड़ेंगे तब। अब देखिए बिल्कुल दूध जो है वो थोड़ा ठंडा हो चुका है। नॉर्मल पानी डाला है मैंने, कोई ठंडा पानी नहीं डाला है, अब ठंडा पानी मत समझ लेना। और अब इसको धीरे से थोड़ा सा हिलाते रहना है और उसके बाद ये बिल्कुल रेडी है फाड़ने के लिए। अब हम क्या करेंगे, मार्केट में जो पनीर वाला मसाला मिलता है ना मार्केट में, वो मसाला यूज़ कर सकते हो, या फिर नींबू का रस यूज़ कर सकते हो, या फिर आप यूज़ कर सकते हो मेरी तरह विनेगर। तो देखिए मैंने एक गिलास लिया है और इसमें क्या करूँगा, थोड़ा सा एक से दो चम्मच, दो चम्मच आप डाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो विनेगर मैं दो चम्मच इसमें डाल दूँगा। देखिए चम्मच से नहीं, बस ऐसे ही अंदाजे से मैं डाल रहा हूँ, अंदाजे से आप भी डाल सकते हो। तो देखिए मैंने दो चम्मच इसमें विनेगर डाल दिया और उसके बाद काफ़ी ज़्यादा मैंने पानी भर दिया। ये पूरा गिलास मैंने पानी से भर दिया। अब यही पानी हम सीधा दूध में धीरे धीरे करके डालेंगे। जो डेयरी वाले होते हैं, धीरे धीरे फाड़ने से क्या होता है कि पनीर में पानी ही ज़्यादा रहेगा भरा हुआ और पानी थोड़ा ज़्यादा रहेगा उसमें, इसीलिए वो Soft बनेगा और वेट उसका ज़्यादा हो जाएगा। मतलब कि अगर आप बना रहे हो तो अगर स्टार्टिंग में ज़्यादा पानी विनेगर वगैरह डाल के फाड़ देते हो तो वो जितना दूध में, एक किलो दूध में जितना पनीर निकलना चाहिए उतना नहीं बल्कि उससे कम निकलेगा। और ये डेयरी वाले आराम से इसीलिए फाड़ते हैं कि जितना दूध है उसमें ज़्यादा पनीर निकले, क्योंकि उसमें आधा से ज़्यादा पानी रह जाएगा और वो पानी का जो, पानी की वजह से वेट बढ़ जाएगा। तो देखिए अब धीरे धीरे पानी जो है इसमें हम डाल रहे हैं और ये जो दूध है ऑलमोस्ट फटने ही वाला है। तो बस देखिए फट चुका है दूध, बिल्कुल अच्छे से फट चुका है। और ये इसमें बहुत ज़्यादा कई बार कभी-कभी क्या होता है बहुत ज़्यादा गुच्छे गुच्छे से बन जाते हैं, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा गुच्छा नहीं बना है, इतना तो नॉर्मल है Soft पनीर बनाने के लिए। और अगर आप बिल्कुल गर्म फाड़ देते हो या बहुत ज़्यादा तेज़ मसाला, मतलब तेज़ मसाले की मतलब ये है कि ज़्यादा विनेगर या फिर ज़्यादा नींबू का रस या फिर ज़्यादा पनीर मसाला डाल देते हो तो उससे क्या होता है पनीर खट्टा भी हो जाता है और ये जल्दी भी फट जाता है और फिर वो टाइट भी हो जाएगा। तो अब क्या करना है, एक कपड़ा लेना है सूती का, मलमल का या दुपट्टा वगैरह कुछ भी आप घर में अगर यूज़ कर रहे हो तो घर में दुपट्टा वगैरह भी ले सकते हो। तो देखिए क्या करना है, छन्नी में मैंने डाल दिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऊपर से डाल दे ताकि विनेगर का जो टेस्ट है वो निकल जाए। इसको अच्छे से, अच्छे से नहीं, थोड़ा सा धो दे, मतलब ये पनीर की ठंडा ना हो जाए, ना तो इसकी जो टिक्की है वो नहीं बनेगी, मतलब इसके गोल गोल टिक्की नहीं बनेगी। और उसके बाद इसको हमें क्या करना है, धोने के बाद इसको हल्का सा दबाना है, पानी इसका निकल जाए। उसके बाद इसको गोल करके जो भी शेप की टिक्की बनाना चाहो इसकी वो बना सकते हो। तो देखिए अब मैंने इसको गोल करके इसको उल्टा कर देते हैं एक बार तो और बढ़िया से रखे। अब इसके ऊपर कोई भी वेट रख देना है अपने, तो कोई भी चीज़ हो, थाली वगैरह या आप कुछ भी रख सकते हो, प्लेट वगैरह। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे थाली रख दी है और इसके ऊपर कुछ नहीं मिला तो मैंने ईंट रख दिया। अब इसको दो चार घंटे के लिए छोड़ देना है, दो चार घंटे नहीं आधे घंटे के लिए। तो आधे घंटे बाद मैं इसको हटा रहा हूँ। अगर दो चार घंटे के लिए छोड़ दिया तो दो चार घंटे में ज़्यादा पानी उसका निकल जाएगा, तो सॉफ्ट नहीं रहेगा, टाइट हो जाएगा थोड़ा सा। तो इसीलिए आधे घंटे के बाद मैं इसको खोल रहा हूँ। पनीर को चेक करते हैं। अब देखिए पनीर बिल्कुल रेडी है। और कुछ लोग कंप्लेन करते हैं ना कि हमारा जो कपड़ा है वो पनीर में चिपक क्यों जाता है, तो वो कपड़ा आप पहले गीला कर लिया करो, जब पनीर उसमें डाल रहे हो ना तो कपड़े को गीला करके फिर छाननी पे डाला करो तो वो नहीं चिपकेगा। तो अब देखिए बिल्कुल सही है, पनीर को ज़्यादा हम टच नहीं करेंगे। ये देखिए कपड़ा मैं आराम से हटा रहा हूँ, पनीर को नहीं टच कर रहा हूँ। कुछ लोग क्या करते हैं कि पनीर ऐसे उठा लेते हैं डायरेक्टली, तो ऐसे उठा के पलट देना है और आराम से इसको निकाल लेना है कपड़े को। तो देखिए कपड़े में है बिल्कुल भी पनीर नहीं चिपका है और ये बहुत ही Soft पनीर बना है जैसा आप देख ही रहे हो। और इससे क्या होता है कि एक किलो दूध में जितना पनीर निकलना चाहिए उतना ही निकलता है, जितना डेयरी वाले बनाते हैं उतना पनीर बन जाता है। तो अब क्या करते हैं, इसको काट के दिखाता हूँ। मैं काटने वाला हूँ, मैं कुछ इसका डिश बनाने वाला हूँ। क्या बनाने वाला हूँ ये भी आप सभी को बताऊँगा कि इसका बनाऊँगा क्या, उसकी जो वीडियो है वो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा ताकि आप देख लो वो वीडियो भी इस पनीर का मैंने क्या बनाया।
तो देखिए काटने में बहुत ज़्यादा Soft है और इसको मैं आधे घंटे के बाद ही काट रहा हूँ, तो अभी भी अंदर से ये हल्का हल्का गर्म है। तो गर्म होने की वजह से अगर मैंने बहुत ज़्यादा तेज़ स्पीड में काटने की कोशिश की तो ये टूट भी सकता है। तो अब क्या करना है कि ये काटने की ज़रूरत नहीं है, इसको क्या करना है, पानी में डुबा के रख देना है। पानी में डुबा के इसको रख देना है, ठंडे पानी में या नॉर्मल पानी में, आप जिसमें मर्जी रख सकते हो। तो पानी में रखने के बाद ये बिल्कुल सेट हो जाएगा पनीर और उसके बाद ये बिल्कुल रेडी है। तो मुझे कोई डिश बनानी है इसलिए मैं अभी रख नहीं रहा हूँ थोड़ी देर के लिए, मैं इसको काट के थोड़ी देर के लिए पानी में डाल दूँगा। तो अब देखिए बिल्कुल बढ़िया Soft पनीर बना है और कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। और जैसा कि आप, मैं आपको दिखा दूं कि देखिए कितना ज़्यादा Soft है। अगर इसको दबाओगे तो बहुत, थोड़ा सा हल्का सा भी दबाया तो ये टूट जाएगा, इतना ज़्यादा Soft है। इससे क्या होता है कि अंदर थोड़े छोटे-छोटे जो हैं वो छेद बन जाते हैं। तो अगर किसी भी ग्रेवी में डाल रहे हो, ग्रेवी वाली सब्जी में अगर ये डाल रहे हो पनीर, तो ग्रेवी अंदर तक भर जाएगी। और कोई मेरे जैसा अगर कोई और मीठे वाला सामान बना रहे हो या फिर स्वीट डिश बना रहे हो तो चाशनी वगैरह जो भी होगी उसके अंदर तक भरेगी। तो देखिए मैं क्या बना रहा हूँ आपको दिखाई देता हूँ। ये देखिए <laughs> मैं बना रहा हूँ ड्राई वाला मुर्गी छेना, मुर्गी छेना बना रहा हूँ ड्राई वाला। ये वीडियो मैंने अपलोड कर दी है, आप सभी अगर देखना चाहो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ये ऑलरेडी आप देख सकते हो। तो बस अब ये बिल्कुल रेडी है। देखिए इस तरह से रेडी हो जाएगा। और उसके बाद इसके अंदर मैंने बताया था ना Soft पनीर रहेगा तो चाशनी अंदर तक जाएगी। ये देखिए चाशनी अंदर तक गई है ना बिल्कुल। अब ये बिल्कुल रेडी है और घर पे आप बनाइए, बिल्कुल सेम तरीका आप डेयरी वाला यूज़ कीजिए। And thank you.
तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much. मिलते हैं।